हलो वच्चों कैसे आप लोग सब कुछ बढ़ियां तो चले स्टार्ट करते हैं आइसोमर का लेक्चर थार्ड और सिखाना क्या है आज फंक्शनल आइसोमर मीटामर्स रीचैन आइसोमर लाख दो लेक्चर देखते आ रहे हैं इस साइमिंट बनाते जा रहे हैं खुब अच्छे धंग से वर्क कीजिए आज जब हम लोग सीख लेंगे इसके बाद के लेक्चर में से डाउट बताएंगे आपको तरह तरह का जो प्रॉब्लम आपके सामने रखे हैं जहां आपको कन्फूजन है उस सब को दूर कर रहेंगे तब चलेंगे टोइटोमर्स में ठीक है तो स्टार्ट करते हैं लेक्चर थार्ड with functional isomer ओके नौर रेड़ी चलिए functional isomer क्यों रहा हाँ functional isomer functional isomer किसों कहेंगे दोह समझेगा compound having having the same molecular formula isomer के लिए तो कहानी है ही molecular formula तो same होना ही चाहिए, compound having the same molecular formula, same molecular formula but different functional groups different functional groups are called functional isomer and this phenomenon and this phenomenon phenomenon is known as functional isomerism compound का molecular formula तो same होगा, यहां तो कोई बात नहीं है, की point क्या है यहां से, but different functional group यहीं molecular formula same होना चाहिए, अब बदलेगा क्या functional group, कुछ यह कासर कहां कहां बदलेगा, जा देखो सबसे famous example, यह number में लाओ, अगर formula दिया होगा, cnh12.o, इस तरह से कोई formula दिया हुआ है, c4, h10, o, अगर हम uf निकालें, या du निकालें, तो नों तो एक ही चीज है, क्या निकला, 0, degree of unsaturation 0, means open chain, और इसके साथ oxygen भी है, open chain है, oxygen है, और du 0 है, तो बता रहा है कि कोई double bond नहीं होगा, इसका मतलब यहाँ पर जो oxygen है, वो single bond के साथ present है, यानि यह क्या दिखा रहा है, यह open chain में है, clear, और no double bond, no double bond, double bond भी नहीं है, इसका मतलब यह oxygen single bond के साथ exist कर रहा है, और oxygen single bond के साथ दो तरह से exist कर सकता है, आइदर alcohol और ether, जैसे माल लो, यह क्या बन गया, alcohol, और यह क्या बन गया, ether, तो alcohol और ether, आपस में क्या कहलाएंगे, यहां function group किसका है, alcohol का, और यहां function group किसका है, ether का है, clear, note किया जाएंगे, चलिए आगे, next example कियो है, सब लिख लिए आप लोगों ने, second number, और क्या हो सकता है, अगर alcohol है, तो यहां पर sulfant लगा सकते हैं, इसको थाई, थायो अल्कोहल कहेंगे, याद करो, सब लिख केचन में बता चुके हैं, थायो ether हो जाएगा, थायो मतलब क्या, sulfur, दोनों क्या कहलाएंगे आपस में, functionalisomer, doubt है क्या, अच्छा, अगर ऐसा दिया रहता, cn s2no, c3 s6o, ध्यान दिजेगा, अगर यहां du निकालोगे, तो 1 होगा, du क्या होगा, 1 होगा, अब du 1 है, तो कैसे सोचेंगे, अगर हम open chain सोचेंगे, तो वहां तो double bond होगा, या तो ring सोचेंगे, तो दो तरीके से इसको सोच सकते हैं, नीचे लिख लिए होंगे आप लोग, सोचने का तरीका देखिए, इसको दो धंग से सोचेंगे, कैसे सोचिएगा, कि अगर open chain है, तो open chain कैसे अग्जिस करेगा, double bond के साथ, क्योंकि du 1 है, और formula क्या है, c3 s6o, तो अगर open chain सोचेंगे, तो open chain with double bond, अब double bond दो तरीके से हो सकता है, ऐदर carbon carbon double bond हो सकता है, या carbon oxygen double bond हो सकता है, और यहाँ क्या होगा, ring होगा, और ring में भी क्या, only mono ring, और ring, mono ring है, चुकि oxygen है, तो ring भी दो तरीके के होगे, एक होगा, homocyclic, और दूसरा क्या होगा, heterocyclic, ऐसे सोचने का तरीका डेवलप करेंगे, चलिए, कितने carbon है, तीन, अगर तीन carbon है, और carbon oxygen, double bond 1 बना चुका है, तो du तो 1 हो चुका है, बचे कितने carbon, दो, ऐसे जोड़ दीजिए, क्या दिखा, ketone, 1,2,3 carbon, 3,3,6 hydrogen, एक oxygen, इसको क्या कहोगे, ketone, कहोगे न, और इसी का देखो, अगर carbon double bond with oxygen हो चुका है, यह हो चुका है, तो du 1 हो चुका है, यहाँ h दे दिए, बचा कितना carbon, दो, तो क्या हम ऐसे लिख सकते हैं, एक, दो, तीन carbon, तीन, दो, पाँच, एक, छे hydrogen, और एक oxygen, जहाँ ketone होगा, वहाँ aldehyde होगा, तो अगर कोई पूछे, कि aldehyde और ketone आपस में क्या कहलाएंगे, functional isomer, दोनों का molecular formula सेम होगा, और सेम molecular formula के दो अलग-अलग function group तयार हो रहे हैं, इसलिए यह दोनों compound आपस में functional isomer कहलाएंगे, अगर carbon double bond के साथ चले जाएं, ध्यान से देखिए, double bond के साथ चले जाएं, तब तो oxygen मजबूर है कि single bond के साथ दिखाएंगे, क्योंकि जो du है, वो किसके साथ satisfy हो गया, carbon carbon double bond के साथ, तब तो oxygen free है, वो single bond के साथ exist करेगा, यहाँ double bond भी function group है, alcohol भी है, in भी है, all भी है, इसलिए ऐसे function group को in all कहते हैं, यह भी तो अलग हो गया, यह भी function isomer है एक दूस्रे का, function group बदल गया, अगर जहाँ alcohol होगा, वहाँ तो ether होगा ही, बताय थे, alcohol और ether एक दूस्रे के function isomer है, तो यहाँ double bond, देखो एक, दो, तीन कारवन, तीन, दो, पाँच, एक, छे है hydrogen, और एक oxygen, do you किस से satisfy हुआ, double bond के साथ, तो यहाँ आ क्या रहा है, यह ether है, यह क्या है आपको ether है, और यह क्या है, अलकीन है, यह भी एक अलग function group हो गया, clear, यह तो सभी आपस में क्या कहला हैंगे, functional isomer कहला हैंगे, अब चले साइकिल के तरफ, को दिक्कत है, साइकिल में जब देखिए, होमो, तीन कारवन का बना होमो, अब डियू तो इसके चलते सटिस्फाई है, इनके चलते वो, अब इसके पास दो हाइडोजन, इसके पास दो हाइडोजन, और इसके पास एक हाइडोजन, तीन कारवन तो दिख रहा है, दो, दो, चार, एक, पांच, एक, छे हाइडोजन, एक oxygen, clear, alcohol है, अब तो इसक बना सकते हैं, hetero cycle ही तो बना सकते हैं, देखो तो, cyclic ether, यह दोनों भी आप उसमें क्या कहलाएगा, यहाँ function group alcohol का है, cyclic alcohol है, और यहाँ cyclic ether है, यह भी आप उसमें कैसे क्या कहलाएगे आपको, functional isomer, fi, तो कैसे सोचने का तरीका डवलब करेंगा, समझ रहे हैं बात को, पहल लिख लिए, चलें आगे, C नमबर हो गया, D नमबर के ओर चलें, अब ध्यान दीजिए, अगर Cn, H2O2 दे दे देता, इस तरह से, दो oxygen है, C4, H8O2 लिख देते हैं, और Du दीख रहा है, कितना है, Du, 1 है, Du कितना दिख रहा है, 1 है, oxygen कितने हैं, 2 है, Du, 1 है, इसको दो तरीके साथ फिर सोचिए, open chain होता, तो open chain होता, तो open chain with DB, double bond, और दूसरा क्या होता, close chain, open chain होता, दूसरा close chain होता, open chain होता, इसमें दो बाते होती है, या तो carbon carbon double bond होता, या carbon oxygen double bond होता, ध्यान दीजेगा, और close chain होता, तो चुकि Du 1 है, तो एक ही ring होता, mono ring, एक से ज़्यादा ring नहीं सोच सकते हैं, mono ring, और इसमें भी सोचने का तरीका दो तरीके से होता, एक होता, homocycle, दूसरा होता, hetero cycle, homocycle, दूसरा होता, hetero cycle, clear, अब यह देखो, अगर हम लोग, unsaturation, carbon double bond oxygen के साथ पुरा कर दिये, Du पुरा कर दिये, वन हो गया, अब तो एक oxygen भी है, और वो oxygen तब single bond के साथ अच्जिस करेगा, और oxygen single bond के साथ कब अच्जिस कर सकता है, या तो वो alcohol हो, या तो ether हो, यह रहे, single bond के साथ अच्जिस करेगा, Du तो एक पुरा कर दिये, अगर हम यहाँ पर OH ऐसे जोड देते, यह function group बन जाएगा, carbon jelly के seed का, ध्यान दिजेगा जड़ा, और एक वार अगर हम ether लिख देते, Du पुरा कर दिये, carbon double bond oxygen के साथ, अब एक वार OH जोड दिये, तो एक वार OCS3 जोड दिये, यह function group किसका हो गया mister, क्या ister बन रहा है न, clear, पुरा देते हैं, पुरा ज़्या देखो, एक carbon है, यहाँ carbon केतना अच्छे, चार, तीन जोड दिजे, CS2, CS2, CS3, यहाँ दो carbon पुरा है, दो जोड दिजे, देखो तो, एक, दो, तीन, चार carbon, 3, 2, 5, 2, 7, 1, 8 hydrogen, 2 oxygen, यहाँ भी, एक, दो, तीन, चार carbon, 3, 3, 6, 2, 8 hydrogen, 2 oxygen, तो क्या कहेंगे, कि जो acid होता है, यह carbon jelly के seed है, और यह stir है, यह दोनों आपस में, क्या कहलाएंगे, FI, functional isomer, कहलाएंगे के नहीं कहलाएंगे, आप कहिएगा सर, क्या हम इसको अलग-अलग नहीं लिख सकते थे, बिल्कुल, अगर आपका मन करता है, कि आप अलग होके दिखाईए अल्कोहल को, तो दो carbon तो हो गया, दो इस तरह से लिखा देंगे, ध्यान दिखेगा, यह अल्कोहल, यानि हाइड्रोक्सी दिखे रहा है, अल्कोहल, यानि हाइड्रोक्सी कीटॉन लिख सकते थे इसको, यहां तो अलग-फंक्शन ग्रूप है, यहां अलग-फंक्शन ग्रूप है, पर दोनों का molecular formula क्या है, सेम है, देखो न, एक, दो, तीन, चार carbon, तीन, दो, पा आपस में, तो क्या कलागा, एफाई, ये दोरों भी आपस में पूछा जाएगा, तो क्या कहेंगा, एफाई, तो जहां अल्कोहल दिखा, भीया, वहां पर इचर तो दिखेगा ही, करके दिखा देते हैं, कीटॉन है, इचर है, देखो, एक, दो, तीन, चार carbon, तीन, तीन, ये 6, 8 hydrogen, 2 oxygen, ये keton है, और ये ether है, तक तो अगर ये पुछा, ये दोनो, ये भी function isomer, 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 क्लियर है ना, सिर्फ वही पर कहानी नहीं रुकेगा, जब हम यहां पर Ketol बना सकते हैं तो LD हाइड भी तो बना सकते हैं तो देखिए इदर बना देते हैं LD हाइड बना दिया अब हमारे पास कितने कार्वन है 4 Do you किससे सटिस्फाइ कर दिया कार्वन डबल बन विध ऑक्सीजन सटिस्फाइ कर चुके हैं अब ये बताईए, तब तो हमारे पास बचे कितने कारवन, चार और एक ऑक्सीजन, क्या ऑक्सीजन के साथ ऐसे लिख सकते हैं, तब यहां function group किसका है, aldehyde का, और किसका है, alcohol का, तो क्या हो गया, aldehyde है ये, और ये क्या है, alcohol, तो पूछ दिया, इस दोनों का molecular formula सेम है, ये दोनों compound का, क्या function group सेम है, नहीं, यहां तो stir है, यहां aldehyde और alcohol है, तो क्या कहलाएंगे, functional isomer, क्या कहलाएंगे, functional isomer, तो जहां alcohol होगा, तो वहां ether भी तो दिखेगा ही, दिखा दीजिए, आप तो सब समझने लगे होगे, तीन ह हो गया, ether हो गया, देखो, ether है, aldehyde है, ये भी क्या कहलाएंगा, एक दूसरे का functional isomer, और भी carbon carbon double bond भी बना सकते थे, होमो और cyclic, hetero cycle भी आपस में function isomer होते, देखे लिए एक ही compound के कितने अलग अलग function गूप तयार हो रहे हैं, कितने अधिक और तयार होंगे, लिखते जाएंगे कमी नहीं होगा, दिमाज में set कैसे करना है, कि जहां alcohol होगा, वहां ether होगा, जहां aldehyde होगा, वहां ketone होगा, जहां carbon jelly के seed होगा, वहां stir होगा, ऐसे दिमाज में set कीजिएगा अगर हम इसको ऊपर मिटाते हैं, और इसको सजा के लिखना चाहते हैं, तो कैसे लिखना चाहते हैं, लिख लिए उपर वाला, नोट कर लेजिए पहले, लिख लिया, अब इसको तो सजा के लिख देते हैं, मॉनोरिंग अपने से सूच सकते हैं, यारी हम लिख सकते हैं, कि जहां carbon jelly के seed होगा, वो functional isomer हो जाएगा किसके साथ, इस्टर के साथ, यह मैं सुचिए कोई reaction लिखा है, reversible, FI सम्झाने का तरीका है, उसी तरह, जहां इस्टर होगा, वहां पर hydroxy ketone हो जाएगा, hydroxy ketone हो जाएगा, जहां hydroxy ketone हो जाएगा, वहां पर aloxy ketone हो जाएगा, इधर वाला, जहां hydroxy का बात होगा, वही पर अब hydroxy alcohol हो जाएगा, जहां hydroxy aldehyde हो जाएगा वही पर तो आप देख रहे हो aloxy aldehyde हो जाएगा बहुत से बनते जाएंगे लिखते चले जाएगे या बनता चला जाएगा सोचने का तरीका देख रहे हैं कैसे develop करना हम लोग को note किया जाए इस सही आपस में क्या कहलाएंगे fi functionalisomer clear नीचे विटा जे तो आगे का concept सिखाए note किया जाए विटा जे यह D नमबर था E नमबर में चले हले सोचने का तरीका देखिएगा अपने आप बन जाएगा है ना एमीन में आते हैं कि एमीन में तो आप जाते हैं प्राइंडरी स्केंडरी टर्सरी प्राइंडरी में क्या होगा नाइट्रोजन से एक अलकाइल ग्रूप सकेंडरी में नाइट्रोजन से दो अलकाइल ग्रूप और टर्सरी में नाइट्रोजन से तीन अलकाइल ग्रूप तो ये तीनों भी आपस में functional isomer होंगे कुछ आफर कैसे छट देखो C3, H9, N ले लो ठीक है इसको आपको ऐसे भी लिख सकते थे Cn, S2n, प्लस 3, N ऐसे भी लिख सकते थे देखो 3, 6, 3, 9 लिखे नहीं अगर हम इसका primary amine बनाते इस पर आगे question भी देंगे clear क्या देखो तो यह primary amine है कि नहीं है propenamine N-methyl-eachinamine secondary amine और यह क्या है tertiary amine clear यह सब भी आपस में क्या कहला रहे है fi यह तीनों आपस में क्या कहला रहेंगे fi function group बदल जाएगा clear है तब तो amine है amine में भी ऐसा होगा बिलकोई तो अगर amine में अगर देखने जाओगे यह भी fi में आएएगे primary, secondary, tertiary amine primary amine clear doubt है यह e number था तो यह f number हो जाएगा confusion है कहीं पर doubt है तो बेलिएगा note कीजिए नीचे मीटावे अगर formula इस तरह से दे देता alkyne वाला तो क्या करते हैं दिखा जाएगे जी नमडर cn s2n-2 c4 s6 दे देता du कितना दो degree of unsaturation दो अब दो है तो अगर हम open chain सोचेंगे तब तो दो तरीके से सोचेंगे open chain दो तरीके से सोचेंगे carbon carbon triple bond या दो double bond two double bond ring भी दो तरीके से सोचेंगे अगर एक ring सीफ़ के to mono ring with double bond या bicyclo clear है ध्यान से देखिए 4 carbon है clear अगर आप से कोई पूस्ता क्या ये दोनों आपस में क्या कहलाएंगे fi इसके और भी positional हो सकते थे हम उस पर discuss नहीं कर रहे हैं अभी सिर्फ fi पर discuss कर रहे हैं ये दोनों आपस में क्या कहलाएंगे functionalisom अगर एक ring बनाए और double bond दे दिये clear और यहीं पर दो ring बना दिये दोनों का function group अलग अलग है कि नहीं है ये bicyclo है यहाँ भी du दो एक ring के चलते एक double bond के चलते यहाँ भी du कितना दो यहाँ function alkene का है यहाँ function alkene का है इसलिए access system को अमनों क्या कहेंगे FI clear doubt है कहीं पर note करते जाएगे इसमें इसमें FI नहीं जोड़ेंगे क्यों नहीं जोड़ेंगे तब इस देंग चैना समर्ण बताना बाकी है उसके बाद आप सोचिएगा क्या कह रहे है इसको जोड़े इसको इसमें जोड़ेंगे doubt कहीं पर परे note करें तब आगे की बात करें लिख लिए मिटाए जाए आगे चलें GH में चला जाए यहां तक में कोई दिक्कत GH अगर हमारे पास इस तरह से दिया हुआ है बिंजाइल अल्कोहल इस तरह से दिया हुआ है इसमें तो तीन केस होगा और्थो भी होगा मेटा भी होगा पारावला तो दिखा ही दिये हैं इसको कहते हैं इलिफैटिक अल्कोहल और इसको कहते हैं हम लोग अरोमाटिक अल्कोहल बहुत लोग कंश्यूज होते हैं सर इस पे तो अरोमाटिक रिंग है यह भी तो अरोमाटिक अल्कोहल है यह समझो कि यहां इंपॉर्टेंट्स किसका है function group का अगर hydrocarbon रहता तक तो ring ही decide करता पर यहाँ hydrocarbon नहीं है function group है तो function group अगर वो open chain से जुटा हुआ है aliphatic से जुटा हुआ है तो यह aromatic नहीं कहलाएगा यह aliphatic कहलाएगा importance function group decide करता है वो किस से जुटा हुआ है और यहाँ function group किस से जुटा हुआ है इसलिए भी आपस में क्या कहेंगे डियान रख हाईड करके तब करे गांद को सुझांज वहाँ जो सीरा करें कि कॉंज़ सताक घूर का और इसमेंост बना सकते हैं इसमें तो और्थोमेटा पारस सब तो बना ही सकते हैं वो सब आपस में पोजिशनल आइसोमर कहलाएंगे अगर हम इसको इस तरह से बना देते हैं यह था अनिसल्ड अनिसल्ड मेफॉक्सी बेंजीन अगर पुषता यह आपस में क्या है यह भी आपस में क्या है तो फंस्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् आईसो साइनाइड ये भी तो कहला सकता है देखो दो ही कारवन का बना लो साइनाइड है वो आईसो साइनाइड है दोनों का मॉलकुलर फर्मूला सेम है फंक्शन गूप अलग लग है तो ये आपस में क्या कहलाएंगे फंक्शनल आईसों अंदर ऐसे तो आप बना सकते हैं नाइट्रो अलकेन आई जे नाइट्रो अलकेन एन नाइट्राइट में साइड कैसे जड़ा देखो ये नाइट्रो अलकेन है है ना और नाइट्राइट बना सकते हैं इस तरह से ये दोनों फंक्शन गूप अलग लग है ये क्या कहलाएगा नाइट्रो अइथेन इसको क्या कहेंगे इच्छाई नाइट्राइट दोनों फंक्शन गूप अलग अलग है ये भी आपस में क्या कहलाएगे F I function group बदले के नहीं बदले देखो यह अलग function group यह अलग function group तो दोनों क्या कहलाएगा F I clear है और सोचिए और क्या हो सकता है नोट किया जाए मिटावे उपर और क्या हो सकता है I, J, K में आजाईए क्या लिखे सल्फोनिक एसीड जब एसीड बनेगा तो इस्टर तो बनेगा ही अब तो ऐसे बहुत सा सोच सकते हैं लोग स्टर हो गया सल्फोनिक इस्टर क्लिर डाउट कहीं पर पहले नोट करें तब थोड़ा प्रैक्टिस करेंगे किसको जोड़ेंगे सीखे ते लाजटे क्या अब क्या सीखें फंक्शन एक दो कोश्चन दोनों को मिला के कर लेते हैं तर चलेगे मेटामर्स पर नोट किया जाए लिख लिए तब अब क्योश्चन के तरफ बढ़ा जाए अब क्योश्चन के तरफ बढ़ा जाए ठीक है कैसे बनाते हैं क्योश्चन कैसे दिया जाए ध्यान से देखिएगा एक फर्मूला दिया है Cn S2n plus 3n if n equal to 3 then write the all possible functional isomer and positional isomer Pi Fi and Pi clear सोचा जाए है कर लोगे कर लोगे very good अगर M3 रखते हैं तो क्या होगा C3 H9N किसी भी isomer को निकानने के पहले क्या सिखा है Do you check करने के लिए अगर Do you निकालेंगे इसका तो nitrogen है nitrogen को क्या कहेंगे एक hydrogen घटा देंगे formula क्या होगा C3H8 और C3H8 है तो Du क्या होगे 0 कैसे निकालोगे देख लो न ये direct ये भी निकालने के लिए सिखाने भूल गए क्या C प्लस 1 H प्लस X माइनस N डिवाइड़ बाइ 2 कारवल कितना 3 3 प्लस 1 हाइडोजन कितना 9 प्लस 0 माइनस 1 डिवाइड़ बाइ 2 4 माइनस 4 इक्वाल टू 0 सिंपल है डाउट है अच्छा अब ये क्या हो सकता है तो एमीन का function group ये तो clear दिख गया कि Du 0 है तो Du 0 है तो सिर्फ open chain और open chain में nitrogen है वो भी single bond के साथ तो कहा जाएगा इमीन जाएगा सोचने का तरीका कैसे develop के समझ में आया पहले तो ये पता चलिए कि वो open chain है open chain में भी क्या है सिर्फ single bond है और साथ में क्या है nitrogen तो nitrogen सिर्फ single bond से satisfied कहा होगा function group में इमीन में होगा अब यहाँ पर इमीन बना प्राइमरी इमीन सेकेंडरी इमीन और टर्सरी इमीन प्राइमरी सेकेंडरी टर्सरी इमीन आपस में क्या खलाते है functional isomer तो हमको तो all possible लिखना है तो एक दो तीन कारवन बना तो पुरा भी बना सकते हो कै इसके position चेंज कर सकते हैं हम लोग कहिएगा बिल्कुल प्रॉपेंड वन एमीन प्रॉपेंड टू एमीन ये एक हो गया ये दो हो गया clear क्या इसको हम लोग ऐसे लिख सकते थे एन मिचाइल इछे ना माई और इसको ऐसे भी तो लिख सकते थे तर्सरी इमीन में एन डाय मिचाइल में ये कितना हो गया थर्ड ये कितना हो गया फोर्थ clear अब जो देखो कि वन एन टू क्या कहलाएगा पोजीशन बतला पी आई अब वन टू थ्री वन टू थ्री आपस में सब क्या कहलाएगे functionalisomer कोई कि देखो degree बदल गया primary इमीन है ये secondary इमीन है ये tertiary है और टू भी सक के साथ टू थ्री फोर के साथ क्या कहलाएगा टू थ्री फोर यहां लिखेगा वन टू फोर वन टू फोर एफ आई टू थ्री फोर क्या कहलाएगा टू थ्री फोर यहां भी ये देखो क्या है primary, secondary, tertiary function group ये भी आपस में क्या कहलाएगा एफ आई clear है तो relation ताराम से निकाल सकते है doubt है कहीं पर note किजिए एक और question करते है clear clear next question के तरफ चले, doubt है कहीं पर question 2 अगर फर्मुला से दिया है cn h2n h2n plus 1 dot n if n equal to 2 then find all possible structure structure width pi and fi positional isomer and functional isomer बनेगा चले अगर n यहां रख दें तो क्या होगा c2 5 n लिख सकते हैं du निकालो निकालो du due कैसे निकाले c plus 1 h plus x n divided by 2 निकाली है, क्या है, बताओ 2 plus 1 hydrogen कितना 5 0 1 divided by 2 3 2 अगर दिख रहा है कि unsituation factor एक है du 1 है du 1 का मतलब आप समझे कि अगर open chain हुआ तो open chain with db और db दो तरीके से बनेगा एक तो carbon carbon एक carbon nitrogen समझ लिजेगा बात को और cyclic बनेगा cyclic बनने के लिए कम से कम तीन आटम की ज़रत पड़ती है mono ring ठीक है तो कैसे बनाएंगे ज़रा देखें एक तरफ primary, secondary, tertiary, amine कर लेते हैं अगर दो carbon है अगर double bond ऐसे दे दिए एक, दो देखो, दो carbon दो, दो, चार, एक, पांच ये double bond है, ये amine है तो क्या नाव होगा इथेना माइन बनेगा एक नहीं बनेगा तो ये अब carbon nitrogen भी double bond आ सकता है इसको क्या कहते है function group को, e-mine याद करो e-mine, तो क्या कहेंगे e-thena-mine e-thena-mine इसमें अगर हम लोग सोचें, ring बनाने के लिए तीन item का जरूत परेगा ring में तो तीनों item यूज हो जाएंगे उपर बना देते हैं नीचे नहीं दिखेगा तीनों यूज हो जाएंगे तो ring के चलते due कितना हो जाएगा 1 अब यहाँ देखो CS2, CS2 ये भी तो secondary amine है clear tertiary बना सकते हैं कि नहीं ज़रा देखें ऐसे भी तो बना सकते हैं tertiary amine का लाएगा अब देखो ये क्या होता है मिचली इसका क्या नाम है मिचली तो क्या नाम हो जाएगा N मिचली मिचे नामाई अब ये देखो ये secondary हो गया ये tertiary हो गया ये primary हो गया डिगरी बदल रहा है तो ये आपस में क्या कहला जाएगा functional isomer कहला जाएगा position का तो यहाँ कोई जिक्र होगा क्या position कहीं change हुआ है नहीं doubt कहीं पर note कीजे तब आगे की बात करते है लिखे आगे चला जाएगे अब पहले metamers क्लियर कर लें ठीक है ना तब फिर metamers के साथ भी कुछ question करेंगे position का भी और functional का तब ring chain में चलेंगे ठीक है metamers metamers को आप ऐसे समझे कि special type of positional isomer है है ना तो definition कैसे लिखेंगे इसका the compound having compound having having the same molecular formula ये तो समने लगना है but different number of carbon atom number of carbon atoms or alkyl group alkyl groups on either side क्या लिखेंगे है on either side of on either side of either side of other side of functional group functional group क्या लिखेंगे compound have in the same molecular formula but different number of carbon atoms, alkyl group on either side of functional group is called metamers and this phenomenon is known as metamersm now what do you say, this is a special type of positional isomer what do you say, this is a different number of carbon atoms or alkyl group on either side of function group different number of carbon atoms in particular function group what do you say, this is a different number of carbon atoms, this is a different number of carbon atoms like this, c4, h10, o, du, oxygen single bond, which will be called alcohol and ether alcohol and ether, but alcohol and ether are functional isomer one another isomer, one another isomer, function isomer this is a different number of carbon atoms, this is a different number of carbon atoms, alkyl group this is a different number of carbon atoms, we also have to show you that the equal dimension of carbon atoms you will see that the position is changing but the proportion of the normal nature is depicted which the position is changing, the pursuit of carbon atoms काते हैं, ऐसा ही compound को क्या काते हैं लोग, metamers, प्लेयर है, ये तो क्या हो गया आपस में, पोजिशनल, ये आपस में क्या हो गया, फंक्शनल, पर अगर इसमें भी ऐसा रहता, जा ध्यां से देखिएगा, अगर इसमें ऐसा रहता, यहां भी यही फर्मूला है, एक, दो, तीन चार कारवन, एक oxygen है न, अब ये 1-methoxy-propane है, अगर इसका नाम लिखते हैं, तो 2-methoxy-propane हो जाता, 2-methoxy-propane हो जाता, ऐसे case में, तब तो फिर ये दोनों जो compound है आपस में, ये फिर PIE हो जाते हैं, यहनि मेटामर्स के लिए special case है, जहां दिख रहा है कि oxygen के रावन कार हो, नहीं बता पा रहे हो, तो वहां पर कौन सा isomer यूज करोगे, मेटामर्स, पोजीशन चेंज हो रहा है, पर नमन्क्लेचर की हिसाब से नहीं बता पा रहे हो, तो special नाम दे दिया क्या, मेटामर्स, ठीक है, इसको इसको special type of positional isomer भी कहते हैं, तब आपके ये सर, ये कहां में भी नहीं होगा, तो कहां होगा सब, देखो ने सब केस बता रहे हैं, घबराते क्यों हो, सकेंडरी अमीन में आ जाओ, जब अल्कोहल में हुआ, सकेंडरी अमीन में होगा, इछर में हुआ, तो छायो इछर में होगा, होगा कि नहीं होगा, और कहां होगा, इस्टर में होगा, दुनों साइट से घिरा होगा, और कहां होगा, एमाइड में होगा, दुनों साइट से घिरा होगा, उसी तरह से सोचेंगे, इस्पेशल केस ऑफ किटॉन में भी होगा है, इस्पेशल केस ऑफ किटॉन, वो क्या होता हो दिखाएंगे, अब एमीन वाला एक्जाम पर लो, यह कहां होंगे मेटामर्स समझ में आ रहे हैं, वैसे फंक्शन ग्रूप में होंगे, जो दोनों साइड से कार्वर एक्टम से घ देखों, क्या नाम है, एनमी चाइल, प्रोपे नाम आई, इसको उठा के धर कर दो, एनी चाइल इछे नाम आई, क्या पोजीशन बदलता हो, नजर आ रहा है, नहीं, दीख तो राय कि नाइटोगन सिट हुआ, पर नाम से बता पा रहे हो, नहीं बता पा रहे हो, यहां क्या वाट यूज करोगे, मेटामर्स, क्या वाट यूज करोगे, मेटामर्स, क्लियर है ना, उसी तरह थायो इधर मे डाई थाइल थायो इथर अगर S से लिख देटे मिठाइल नर्मल प्रोपाईल थायो इथर यहां आपको दिख रहा है कि पोजीशन चेंज हो रहा है पर नाम से बता पा रहे हो क्या देख रहे होना Sulfur के एराउंड कारवन एटम यह अलकाल गृप का पोजीशन चेंज हुआ पर नर्मन क्लेचर से नहीं बता पाए तो इसको आपस में क्या कह दोगे मेटामर्स नया नाम दे दोगे आइसोमर का मेटामर्स क्लियर है यह समझ गए यह समझ गए यह समझ गए सर इस्टर वाला भी देख लो नहीं देख पाओगे क्या देखो मिचाईल प्रोपानोइट मिचाईल प्रोपानोइट एक को इधर भेहतो इत्षाई, E vita lake कोदिकत, यह भी आपस में क्या कहला जाएंगे? मीटा मर्स कोदिकत अच्छा इस तरह में हो गया atti भी धेशी सकते थी सितरा सेम केस कर लो अगर एक अलकायल ग्रूप को इधर सिफ्ट कर दिये तो बता भीया अनिछायल प्रोपेनामाइड क्या नाल से बता पारे कि पोजिशन चेंज हो रहा है नहीं तो वैसे फोजिशन ग्रूप जहां नाम से नहीं पता पाए कि पोजिशन चेंज हो रहा है वहाँ स्पेशन नाम यूज कर लो एन इथाईल इथेनामाइड क्या नाम यूज करोगे मेटामर्स ये भी आपस में दोनों एक दुसरे के क्या जाएंगे मेटामर्स ये भी मेटामर्स तो मेटामर्स तो आपको समझ में आ गया क्या चेंज हो रहा है कारबन आटम या काईल ग्रूप का पोजिशन किसके राउंड हो रहा है फोजिशन ग्रूप के राउंड है तो अब हम लोग क्या करेंगे position, chain, function सब बिलाके एक दो question करते हैं तब ring chain के तरफ ले जाएंगे clear है, note करें तो आगे की बात करते हैं दिख लिए, अब थोड़ा कहानी बढ़ा करें, चुकि आप chain भी सिख गए, positional भी सिख गए functional भी सिख गए metamers भी सिख गए अब कहानी धीरे धीरे बड़ा होता चला जाएगा, है ना, clear है तो छोटे छोटे question से बढ़ते हैं आगे क्यों एक पांच कारवन का LDH दिया हुआ है, C5-S10 pentenol दिया हुआ है इसके possible ketone बनाने हैं सिर्फ ketone बनाने हैं and find the relations find the relations relation मतलब कहाँ chain है, कहाँ positional है यह pentenol दिया हुआ 5 कारवन का pentenol पहले बनाए तेकते जाएगा कैसे करते हैं answer एक, दो, तीन, चार पांच कारवन का pentenol अब तो हाइडोजन देनीक ज़रुद नहीं अब तो समझ सकते हो pentenol है क्या बनाना है, कीटोण बनाना है तो पहला structure यह हो गया इसके कीटोण बनाते हैं पांच ही कारवन का कीटोण होगा यह और एक कीटोण तो यह भी इसमें बना सकते थे इस तरह से clear तो इसका नाम हुआ penten two on और इसका क्या नाम हुआ penten three on clear अब यह क्या हो गया second और यह हो गया third अब क्या है यहाँ पर तो एक shifting इस तरह से भी कर सकते थे arrangement कर सकते थे न penten two on, penten three on यहाँ पर हम लोग क्या कर सकते थे arrangement कर सकते थे इस तरह से clear है तो क्या नाम लिख देते function group इधर से नज़्दीखे थे three methyl butane two on और को possibilities है नहीं ketone में तो इतने possibilities दिख रहा है function group तो और बना सकते थे cycle में बना सकते थे double bond carbon carbon के बीश देके बना सकते थे पर question क्या कह रहा है ketone में जाने के लिए अब relation निकालो ये aldehyde है function group है ना और ये सभी ketone है तो one जो है चाहे two के साथ relation कहे थी के साथ कहे फोर के साथ कहे सब के साथ क्या दिखाएगा fi functional isomer doubt है क्योंकि यहां function group aldehyde और यहां ketone है ketone है clear अब two और three के बीच क्या relation है two and three जहां से देखो two और three में क्या बदल गया position यहां two है इसलिए ketone में क्या लिखे थे साथानी से काम करते हैं तो इसको हम लोग क्या कहेंगे position PIE पोजिशनल आइस हमद है यहां पोजिशन क्या है देखो तो टू पर और टू पर नहां से देखो पेंटेंट टू और यहां भी क्या है function group का position सेम है carbon atom का arrangement बदल गया है ना तो carbon atom का arrangement बदल गया तो इसको क्या कहना चाहिए बताओ इसको कहेंगे metamans इसको क्या कहें हम लोग metamans two and four है ना पर अगर यह पूज़ देता है यह और यह यहां देखो position कितने पर है तीन पर यहां position कितने पर दो पर है तब तो first काम करते फोर और third जो है वो positional तो होगा पी आई तो होगा एक चीज़ और दिख रहा है यहां total पाच carbon atom का chain है और यहां दिख रहा है कि टोटन हमको चार कार्मन अटम का चैन है तो P.I.E. बिद C.I.E. चैन आइसा मर भी कहेंगे देख रहे हैं चीजे कैसे बदल रही है देखने का तरीका बदल ये क्लियर कैसे सोच रहे हैं समझ में आ रहा है मेटामर्स में क्या था function group के around यानी carbon atom का arrangement या लकाइल ग्रूप का arrangement बदल गया देख रहे हैं position वही है नाम से नहीं बता पा रहे है की position पर दीख रहे है कि arrangement बदल डा तो क्या नाम देगा मेटामर्स क्लियर है नोट करें तो आगे की बात करते हैं दिख लिए आगे चले next question के तरफ doubt है कहीं पर अगला question क्या है write the various functional isomer of butanol butanol and find the isomeric relation between them isomeric relation between these structures okay यह ब्यूतेनल है सोचो फिर से कैसा isomer बनाना हमको functional isomer तो ब्यूतेनल क्या हो गाई सी फूर एच टेन ओ और पेंचेन ही न बनेगा भाई सी एस्ट्री सी एस्ट्री सी एस्ट्री सी एस्ट्री सी एस्ट्री एस्ट्री एच क्लियर अच्छा अब यह सोचो यह तो हो गया functional isomer कैसे बढ़ाएंगे चीज है वन मिठोकसी इसका नाम क्या हो गया इसका क्या नाम हो गया वन मिठोकसी प्रॉपेन वन मिठोकसी प्रॉपेन अब क्या कर सकते हैं कारवन आटम का आरेजमेंट बदल दिया 1-Ethoxy-Ethene लिखती है क्या लिखती है 2-Ethoxy-Propane लिखती है कितने फॉर्म बन के ज़्या देखो एक कितने फॉर्म बन गए 2-3-4 अब क्या करते हैं लोग जब समझो ये सब 1 के साथ 1 के साथ चाहे 2 हो 1 के साथ चाहे 3 हो 1 के साथ चाहे 4 हो यहाँ function group क्या है OH और इन सभी में function group क्या है E-4 तो ये सभी क्या कहलाएंगे अब ये बताओ 2 और 3 क्या दिख रहा है आप लोग को 2 और 3 में दिख रहा है कि oxygen के round carbon atom अलकाल ग्रुप का position बदला तो 2 और 3 आपस में क्या कहला जाएगा metamers clear 2 और 4 यहाँ भी तो metamers का ही relation है नहीं arrangement बदल गया 3 कारवन है change हो गया metamers करते हैं positional atom है न जी यहाँ position क्या है 1 methoxy यहाँ position क्या है 2 methoxy sorry ध्यान से देखिएगा clear अब यहाँ देखते हैं इस दोनों में क्या दिख रहा है फिर arrangement बदल क्या 3 और 4 में यह कहला जाएगा metamers clear है साब्धानी हटे की दुगट ना हटे जैसे देखने में साब्धानी हट गया था यहाँ 1 और यहाँ 2 है तो 1 methoxy, 2 methoxy तो position change हुआ इसलिए इसका क्या नाम देखिए positional isomar और यहाँ क्या दिख रहा है arrangement बदल रहा है किसका alkyl group का देख रहे हैं कि नहीं तो इसलिए इसका नाम क्या दिया metamers note किया जाए next question के तरफ ले चलते है note कीजिए लिख लिए मिटाय जाए next question के तरफ चलते है तो आसानी से समझते जाना है write the various function isomar of butanol के जगर butanoy के seed करते है butanoy के seed and find the isomeric relation between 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 its structure उसके जो structure निकलेंगे उसके बीच में isomeric relation बताना है butanoy के seed क्या structure बनाने में तिकत बनाए क्या करते हैं CS3, CS2, CS2 प्रोपानोइट clear है एक और बना सकते थे इसका क्या नाम लिखते हैं हम दो ethyl ethanoate क्या नाम लिखते है इसका नाम लिखते है इसका नाम हताब प्रोपाईल नाम लिखते हैं methanoate ठीक है और ऐससे लिखते आइपेक नॉमनक्लेचर में क्या नाम में तो आइशो प्रोपाईल दिखी रहा है इसको लिखते हैं हम लोग प्रोपाईल टू methanoate आइपेक नेम में और ऐसे लिखते हैं आइशो प्रोपाईल फॉर्मिट यहां क्या नाम लिखते हैं नॉर्मन प्रोपाईल फॉर्मिट दिखत है क्या और इसका नाब तो जानी रहे हैं methyl प्रोपाईल ethyl acetate common नेम लिखते हैं तो कोई दिखत नहीं है यह structure 1 है और यह structure 2 है करते करते आजाएगा practice ही सबका solution इतना बार कराएगे ना concept develop हो जाएगा अब यह क्या है acid और यह सभी क्या है देखिए mister क्या दिख रहा है stir तब तो करता कि one के साथ 2 हो, one के साथ 3 हो, one के साथ 4 हो, one के साथ 5, 4 यह सभी functional isomer होंगे का कि यहाँ acid का function है सभी जगा किसका function है stir का, देख रहे हैं ना अब यहाँ देखो position बदला पर बता पा रहे है non-clature से, इस तीनों के case में नहीं बता पा रहे हो, तो जब नहीं बता पा रहे हो, तो क्या कहेंगे 2 के साथ, अगर 3 जोड़ा जाए 2 के साथ, अगर 4 जोड़ा जाए है ना और 2 के साथ 2 के साथ 3, 2 के साथ 4, साथ साथ दिख रहा है हाँ पर 2, 3, 4 यह आपस में क्या कहला है metamers कहलाएंगे metamers कहलाएंगे यहाँ पर भी तो arrangement बदला alkyl group का, देखो तो यह भी तो metamers होड़ाएंगे इसको भी जोड़तो 2 के साथ 5 यह भी metamers है 3, 4 यहाँ भी arrangement बदला 3, 4 भी आपस में क्या कहलाएंगे metamers देखो अरेजमेंट बदल गया ना इसके अराउंड यहां भी अरेजमेंट बदल रहा है तो इसको भी आपस में क्या कहा देंगे थ्री और फाइफ यह भी मेटा मढ़ होगा अब जा देखो important point है यह और यह इधर भी वही चीश है इधर भी वही चीश है पर यहां टू लिख रहे हैं टू मिथाइल प्रोपाइल टू मिथानोइट यहां वन मिथानोइट है पोजीशन बदलता हो नजर आ रहा है इसलिए जब four and five के बीच कभी relation पूछा जाए और नाम अगर आप जान रहे होते हैं तो आप क्या कह दिजेगा पी आई है पोजीशनाल आइसोमर है यह सब मेटामर्स है यह भी मेटामर्स है मेटामर्स के नीचे और भी लिख सकते हैं यहां पर थ्री फाइब के साथ and थ्री फोर के साथ डाउट है कहीं पर कन्फिजन है तो बताइए पहले नोट कीजिए लिख लिए विटाया जाए अब आते हम लोग को एक और प्रेक्टिस ही क्लियर करेगा इस बात को जानगे कैसे स्टेप ले रहें देखते जाएगेगा है ना डाउट है कहीं पर अब देखिए write the possible structure of butane-1-amine कितने भी possible structure हो सकते हैं butane-1-amine के लिखिए end up then find the relation between them then find the relation then find the isomeric relation isomeric relation butane-1-amine का पहले structure बना लो ध्यान से देखना क्या दिखता है कहीं do का कोई चक्कर है do 0 मतलब स्रिफ open chain ही सोचना है और आप जानते हैं कि एमीन तीन तरह से एक जिस्ट करेगा पैंवी सकेंडरी और टर्सरी तो एक तरह पैंवरी एमीन लिखेंगे दूसरे तरफ क्या लिखेंगे सकेंडरी एमीन और तीसरे तरफ क्या लिखेंगे टर्सरी एमीन अब देखिए का कैसे सोचने का तरीका बता रहे हैं अचर्य ये बताओ चार करवण नी चाहेनाई सामर होगा खिनी नहीं होगा तो पहले चार करवण कर दो चेहनाई सामर कौन कौन हो सकते व tolerant कर लो एक दो तीन चार ये प्रेमरी हे ये सकन्डरी ये संकेंडरी है ये प्रेमरी है सकन्डरी यहांशिप्ट करेगा क्या आप कोई shifting होगा क्या यही दो फार्म बनेंगे चैना इसमर में अब इसमें क्या जोड़ना है ns2 जोड़ो ns2 एक दो तीन चार एक बार यह एक बार यहाँ butane 1 amine butane 2 amine यहाँ जोड़ो isobutyle amine यही टू-methyl propane 1 amine और एक यह टर-butyle amine यह दो हो सकता है क्या आप ऐसे लिखिए confusion होड़ा है तो clear नाम लिखते जाएगे क्या दिखता है butane 1 amine यह क्या दिख रहा है butane 2 amine यह क्या दिख रहा है 2-methyl propane 1 amine और यह क्या दिख रहा है 2-methyl propane 2 amine डाउट है नाम लिखने में तो कोई दिखत नहीं अब इन सभी कोई structure का नाम दे दिए यह हो गया 1 यह हो गया 2 यह हो गया 3 यह हो गया 4 clear अब secondary में जाओ एक यह और क्या कर सकते थे एक यह और क्या कर सकते थे एक यह भी तो बना सकते थे क्या नाम हुआ जो देखो N-methyl प्रोपेनाम आई प्रोपेन वने मिन इसका क्या नाम हुआ N-methyl प्रोपेन वने प्रोपेन करते हैं इछेन वने मिन इछेनाम आई इसका क्या नाम हो जाएगा N-methyl 1,2,3 propane 2-amine और कुछ हो सकता है क्या? नहीं तो possible बना दीजिए यह हो गया structure नमबर 5, 6, 7 तरस्तरी अमीन में देखे क्या बन सकता है? 4 कारवन है यहीं तो बनेगा N-N डाय मिचाई इखे नाम है यानि इसको हमने कह दिया 8 नमबर अब बताओ क्या relation निकालने में रिकत हो जाएगा अब तो आसान काम है अब 1,2 पोजीशन बदला तो यहाँ 1 और 3 चैन का साइज बदल गया है 4 कारवन है यहाँ 3 कारवन है तो चैन आस्वमर अब ऐसे धीरे धीरे करके आपको बढ़ते जाना है क्या हम ही को करना होगा अब अब रिटाए लिख लिए हो पर नोट कर लो यह कैसे किये समझ में आया पर ले 4 कारवन एटम देखे उसके चैन को बनाए और चैन में फिर फिर फंशन ग्रूप को एड़ कर दिए पर सब्रेटी देखे तरीका जर्रेट करो सीखने का फिर प्रैक्टिस करते करते एक दम क्लियर हो जाएगा कुछ करके दिखा दे आपको अब देखो प्राइमरी ये मीन में कभी भी मेतामर्स का तो कॉंसर्प्ट आएगा ही नहीं क्यों करके दोनों साइट से कारवन से गिरा ही नहीं है ये सब तरीका जर्रेट करोगा इसमें क्या मेतामर्स हो जाएगे तो पाप लगेगा मेतामर्स कभी होगा नहीं मेतामर्स यहां हो सकता है यहां मेतामर्स होगा टर्सरी एमीन में मेतामर्स होगा पर tertiary amine में तो अभी एक ही structure है तो आगे सोचने की तो बात ही नहीं है तो पहले हम primary amine के relations को बता देते हैं कि अगर पुछा 1 और 2 के बीच में क्या relation है तो 1, 2 में position बदला है तो PI 1 और 3 1 और 3 में chain का size बदला CI यहां भी तो chain का size बदल रहा है और साथ में function group का position भी बदल रहा है तो 1 और 4 के बीच में पुछेगा तो position भी बदल रहा है with CI chain का size भी बदल रहा position भी बदल रहा है यह दोनों पुछेगा तो क्या कहतेंगे अराम से निकाल सकते हैं यह दोनों में पुछेगा तो क्या कह सकते हैं फूर्थ में थार्ड और फूर्थ पूछा तो आरांस रिलिशन बता देंगे कि यहां पोजीशन कितने पर है एक पर यहां दो पर साइस तो तीन-तीन ही है तो पी इस तरह से आगे बढ़ना है अब देखो यहां क्या दिख रहा है सकेंडरी अमीन के अरांड का अरिज्मेंट बदल रहा है तो 5, 6, 7 आपस में क्या कहला जाएंगे सब क्या कहला जाएंगे आपस में पोजीशन बदल रहा है क्या बदल रहा है यह और यह आपस में क्या कहला जाएंगे पोजीशन बदल रहा है यह और यह क्या कहला जाएंगे इसको हम लोग कहेंगे Positional Isomer और इसका और इसका बात होगा 5 और 6 की बात होगी तो क्या कहेंगे Metamers इस तरह से सुचते चलना है सब Positional Isomer नहीं है यह और यह एक दुशे का क्या कलाएगा Metamers यह और यह क्या कलाएगा Positional क्योंकि देखो Propane 1 Amine है यहाँ Propane 2 Amine है अब यह और यह पूच देगा तो फिर Metamers 6 7 Metamers अब Primary Amine, Secondary Amine और Tertiary Amine कोई भी एक दूसे के क्या कलाएगा Functional Isomer इसका कोई भी उठा ले इसके किसी के भी साथ में क्या होगा यह इसके साथ हमिसा क्या होगा Functional Isomer Fi इसका कोई भी इसके साथ क्या बनाएगा Fi इसका कोई भी इसके साथ क्या बनाएगा Fi इसका कोई भी इसके साथ क्या बनाएगा Fi बात समझ में आ रहा है यानि degree change होगा तो Fi होगा यहाँ सारधानी बरतना है कि position change हो रहा है कि carbon atom का arrangement change हो रहा है यहां भी सारधानी बरतना है position change हो रहा है कि function group के round स्रिफ alkyl group का arrangement change हो रहा है दोनों चीज़ को देखना है metamers भी दिखेगा, positional भी दिखेगा पर primary amine हमेशा secondary amine के साथ क्या होगा FI और secondary tertiary के साथ क्या होगा FI clear है note कीजिए तब अब बताते हैं आपको ring chain isomer तब फिर practice note किया जाए लिख लिए पिटाया जाए अब ring chain isomer में आते हैं हम लोग किधर सेट करेंगे ring chain isomer clear ring chain isomer RCI ring chain isomer को आप ऐसे समझें कि यह special तरह का याणि it is the part of functional isomer है ना पर condition है इसमें पहला condition तो यह जान रहे हैं कि molecular formula same होगा ठीक है तो जो compound होगे जो ring chain isomer दिखाएंगे compound के तो molecular formula same होगे पर जो compound होगे दो अलग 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 सिस्टम होगे अलग अलग सिस्टम कहने का मतलब एक आपन चेन में होगे और दूसरे क्या होगे cyclic structure में होगे तब ही उसके बीच में जो रिलेशन होगा उसी को हम लोग rci ring chain isomer कहेंगे क्या कहना चाहते हैं जरह समझे यह आपस में ring chain है molecular formula c3s6 इसका भी यही है c3s6 molecular formula same है पर यह open chain में है और यह ring chain में है तो दूनों के बीच का relation क्या होगे है rci clear और समझना चाहते हैं जरह समझे है cs3 bit one end है अगर हम इसका structure ऐसे बनाए cyclo beauty ऐसे भी बना सकते थे one methyl cyclopropane ऐसे भी बना सकते थे को दिकत अब देखो यह structure one है यह two है यह three है यह four है अब पुछा ring chain isomer किसके किसके बीच हो सकता है यह open chain यह cycle तो one जो है three के साथ one जो है four के साथ अगर पूछेगा तो क्या बलोगे कि ring chain isomer है है ना पर अगर पूछ दिया one और two के साथ क्या relation है one two के साथ क्या relation है यहाँ double bond का position one पर है यहाँ two पर है इसको क्या कहेंगे positional isomer clear पर त्री और फूर पूछ दिया तो तो थृ और फूर पूछ दिया लो तो क्या कह देंगे parents chain prenně-t-chain का शाइज बदल रहा है , Hydrant-chain का size बदल reg Geno cycle अगर पनटीन है और Hexine है पनटीन रहता तो क्या कह आधेते हैं लिए है इस तरह से rushingος है ? यह आपस में क्या कहना जाएगा RCI, clear है, तो ring chain isomer समझ में आ रहा है, क्या होना चाहिए, एक open structure होना चाहिए, और एक close structure होना चाहिए, दोनों का molecular formula सेम होना चाहिए, तब वहाँ पर ring chain isomer का concept established होगा, clear है, note कीजे, तब और example कराते हैं, noted. समझ रहे हो कैसे करना है, तो एक क्या होना चाहिए, और एक और रिंग चैन में, जैसे माललो, examples, देखिए, अगर इस तरह से रहता, ये क्या कहला जादा, रिंग चैन होना चाहिए, प्रिंग चैन आईसोमर अगर कभी कुश्चिन इस तरह से आजाता है राइट राइट आल पसीबल अल पसीबल रिंग चैन आईसोमर अफ पेंट वन इंग यह तो आपेंचेन रहेगा है यह पेंट वन इंग है यह आपेंचेन में है इसके क्लोज बनाने है एक तो यह बन जाएगा एक यह बन जाएगा एक यह बन जाएगा और एक यह बन जाएगा एक ये बन जाएगा इसमें हम लोग सिर्फ structural की बात कर लें है write the all possible ring channel इस्टुडियो को हटा के बात करते हैं ये one है इसके तागे नहीं जाएंगे तो two, three, four, five, six तो one के साथ सभी चाहे two हो, three हो, four हो five हो, six हो ये सभी ring channel isomer है RCI है पर अगर पूश देता कि two और three क्या है तो two, three के साथ channel isomer, CIE three, four के साथ channel isomer, CIE क्योंकि parent chain का size बदल गया है नग, अब ये और ये पूश देता तो क्या हो जाता इसकी position बदल दो, sorry ये और ये क्या हो जाता four और five क्या हो जाता ये side chain दो कारवन का है और यहाँ एक कारवन का है तब भी chain isomer, CIE side chain से भी तो decide करते हैं अगर ये पूश देता यहाँ भी वही बात हो जाता पर ये दोनों पूश देता five और six के बारे में position बतल गया one one dimethyl cyclopropane one two dimethyl cyclopropane तो ये क्या कहला जाएगा PIE तो ring chain इसके लिए क्या हुआ ये सभी पांचो तो इसके कितरे possible ring chain isomer हुए पांच देख रहे हैं कि देखें और इसमें जब relation established किये तो size बदल रहा है parent chain का तो इसलिए ये सब क्या कहला है chain isomer यहां position बदला तो क्या कहला रहा है positional isomer doubt है क्या और example देखिए कैसे established relation करेंगे समझ में आ रहा है relation को कैसे establish करेंगे पता चल रहा है अगर view time है तब तो ये structure इसके लिए क्या कहला जागा ring chain isomer एक open chain हुआ दुसरा close chain हो गया clear है कि नहीं है और अगर इसी में ऐसा लिख देते तो ये दोनों आपस में क्या कहला जाता positional isomer P.I. तो यहली कहानी आप समझने लगे कि chain क्या है ring chain क्या है positional क्या है functional क्या है metamers क्या है है ना अब सब चीज को आप सीख गए है अब एक class सभी पर से practice का सभी पर से practice का तर लेके चलेंगे toitomers पर तो आज इतने ही रहते हैं मिलेंगे कर कल note किया जाए